Hello Everyone, आज की इस वीडियो में हम लोग Code of Civil Procedure 1908 के अंदर अपील का एक Quick Revision करते हैं सबसे पहले हम लोगी समझते हैं कि अपील का मतलब क्या होता है देखें जब हम लोग किसी Lower Court के फैसले को, Lower Court का फैसला आप चाहे Decree हो या Order हो Appellate Court में यानि उपरी अदालत में चैलेंज करते हैं तो इसको Appeal कहते हैं CPC के अंदर कई तरीके की Appeal बदाई गई है जैसे Appeal from Original Decree जिसको First Appeal भी कहते हैं इसका Provision आपको Section 96 और Order 41 के अंदर इसका Procedure मिल जाएगा दूसरी आती है Second Appeal जिसको Appeal from Appellate Decree भी कहते हैं इसका Provision आपको Section 100 से 103 के बीच मिल जाएगा और इसका Procedure Order 42 के अंदर मिल जाएगा तीसरी आती है Appeal from Orders ये आपको Section 104 और Order 43 के अंदर मिल जाएगे और उसके बाद आती है Appeal by Indigent Person ये Appeal आपको Order 44 के अंदर मिल जाएगी और उसके बाद आती है Appeal to Supreme Court जो Order 45 के अंदर है